मेरे प्यारे साथियों, अगर मैं आपसे पूछू कि दुनिया का सबसे अनमोल रिष्टा कौन सा होता है, तो आप जरूर कहेंगे मा, हम सब के जीवन में मा का दर्जा सबसे उचा होता है, मां हर दुख सहकर भी अपने बच्चे का पालन पोर्षन करती है, हर मां अपने बच्चे पर हरस्ने हैं लुटाती है, जन्मदाती मां का ये प्यार हम सब पर एक कर्ज की तरह होता है, जिसे कोई चुका नहीं सकता, मैं सोच रहा था, हम मां को कुछ दे तो सकते नहीं, लेकिन और कुछ कर सकते हैं क्या, इसी सोच में से इस वर्ष बिश्व परियावरन दिवस पर एक विशेश अभियान शुरू किया गया है, इस अभियान का नाम है, एक पैड मा के नाम, मैंने भी एक पैड अपनी मा के नाम लगाया है, मैंने सभी देशवासियों से, दुनिया के सभी देशों के लोगों से यह अपील की है, कि अपनी मा के साथ मिलकर या उनके नाम पर एक पैड जरू लगाएं, और मुझे यह देखकर बहुत खुशी है कि मा की इस मुति में या उनके सम्मान में पैड लगाने का अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है, लोग अपनी मा के साथ या फिर उनकी फोटो के साथ पैड लगाने की तस्वीरों को सोशल मिडिया पर साजा कर रहे हर कोई अपनी मा के लिए पैड लगा रहा है, चाहे वो अमीर हो या गरीब, चाहे वो कामकाजी महिला हो या ग्रहेनी, इस अभियान ने सबको मा के प्रती अपना स्नेह जताने का समान अवसर दिया है, वो अपनी तस्वीरों को हैश्टेग प्लांट फॉर मदर और हैश्टेग एक पैड मा के नाम, इसके साथ साजा करके दूसरों को प्रेलित कर रहे हैं, साथियों, इस अभियान का एक और लाव होगा, धर्ती भी मा के समान हमारा ख्याल रखती है, धर्ती मा ही हम सबके जीवन का आधार है, इसलिए हमारा भी करतवे हैं कि हम धरती मा का भी ख्याल रखे मा के नाम पैड लगाने के अभ्यान से अपनी मा का सम्मान तो होगा यह होगा धरती मा की भी रक्षा होगी पिछले एक दसक में भारत में सब के प्रयास से वनक्षेत्र का अभूत्पुर्व विस्तार हुआ है अम्रित महुत्सव के दोरान देश भर में साथ हजार से जादा अम्रित सरोवर भी बनाए गए है अब हमें ऐसे ही मा के नाम पर पैड लगाने के अभ्यान को गती देनी है मेरे प्यारे देश वास्यों देश के अलग-अलग हिस्सों में मौनसुन तेजी से अपना रंग विखे रहा है और बारिस के इस मौसम में सप्य घर में जिस चीज की खोज शुरू हो गई है वो है चाता मन की बात में आज मैं आपको एक खास तरग के चातों के बारे में बताना चाहता हूँ ये चाते तयार होते हैं हमारे केरला में वैसे तो केरला की संस्कूरूती में चातों का विशेश महत्व है चाते वहां कई परंपराओं और विदी विधान का एहम हिस्सा होते हैं लेकिन मैं जिस चाते की बात कर रहा हूँ वो है कार्थुम्बी चाते और इन्हें तयार किया जाता है केरला के अट्टा पड़ी में ये रंग बिरंगे चाते बहुत शांदार होते हैं और खासियत ये इन चातों को केरला की हमारी आदिवासी बहने तयार करती हैं आज देश भर में इन चातों की मांग बढ़ रही है इनकी ओनलाइन बिक्री भी हो रही है इन चातों को वट्टा लग की सहकारी कृषी सोसाइटी की देखरेक में बनाये जाता है इस सोसाइटी का नेतरुत्व हमारी नारी शक्ती के पास है महिलाओं के नेतरुत्व में अट्टा पड़ी के आदिवासी समुधाय ने एंट्रप्रिनर्शिप की अध्भूत मिशाल पेश किये हैं इस सोसाइटी ने एक बैम्बू हेंडिक्राप यूनिट की भी स्थापना की है अब ये लोग एक रिटेल आउटलेट और एक पहारंपारिक कैफे खोलने की भी तैयारी में है इनका मकसद सिर्फ अपने चाते और अन्य उत्पात बेचना ही नहीं है बल्कि ये अपनी परंपरा अपनी संस्कृती से भी दुनिया को परिचित करा रहे हैं आज कार्थुम भी छाते केरला के छोटे से गाउं से लेकर मल्टी नेशनल कंपनियों तक का सफर पूरा कर रहे हैं लोकल के लिए वोकल होने का इससे बहत्रे नुदारान और क्या होगा